और अब भारत की बुलिट ट्रेन की लब्बे समय से हाइस्पी ट्रेन का सपना देख रहे देशवातियों की मुराद जल्द पूरी होने वाली है विकास की तेज रफ्तार में दौर रहे भारत का बुलिट ट्रेन प्रॉजेक्ट यो दिस्तर पे आगी बढ़ रहा है याद्यों की सुख सुविथाओं के साथ बुलिट ट्रेन में सुरक्षा का पूरा खयाल रखा जा रहा है इसके लिए ड्रेल्वे ने खास इंतिजान किये है भारत में बुलिट ट्रेन का सपना जल्द साकार होने वाला है मुंबई से एंदबाद के बीच बन रहे 508 किलोमीटर लंबे कॉरिडोर पर काम जा रहे है यूँ तो बुलिट ट्रेन की अधिक्तम स्पीड साड़े 300 किलोमीटर प्रति घंटा होगी लेकिन ट्रेक पर ये ट्रेन 320 किलोमीटर के स्पीड से दोड़े है इतनी तेज रफ्तार के बीच यात्रियों की सुरक्षा को लेकर रेल प्रश्वासन सतर्क है पूरे कॉरिडोर को इतना सुरक्षित बनाया जा रहा है कि भूकम भी इसका कुछ ना बिगाड पाए इसके लिए रेलवे पूरे कॉरिडोर में सिस्मोमीटर लगाने जा रहा है सिस्मोमीटर वो उपकरण है जो प्रारंबिक तरंगों के माध्यम से भूकम का पता लगाएंगे और आपातकालिन सिस्टम को सक्रिय करेंगे 208 किलोमीटर लंबे बुलेट ट्रेन कॉरिडोर में 28 सिस्मोमीटर लगाए जाएंगे इन में सिब 22 सिस्मोमीटर बुलेट ट्रेन रूट पर लगेंगे महराष्ट में आने वाले हिस्ते में 8 सिस्मोमीटर लगाए जाएंगे मुंबई ठाणे विराट और बोईसर जैसे इलाके चुनहित किये गए हैं जबकि गुजरात में आने वाले हिस्ते में 14 सिस्मूमीटर लगेंगे जिसमें बापी, बिलिमोरा, सूरत, भरूच, बडोद्रा, आनंद, महिम्दबाद और एहम्दबाद होंगे बाकी बचे 6 सिस्मूमीटर उने लाकों में लगेंगे जो भुकम को लेकर समवेदन शिल्माने जाते हैं जिन में 4 महराश रुके हैं, खेड, रतनागिरी, लातूर और पांग्री, जबकि दो गुजरात के अदेसर और ओल्ड भुज में हैं नेशनल हाई स्पीड रेल कॉर्परेशन लिमिटेट ने सिस्मूमीटर लगाने के लिए जिन लाकों का चैन किया है, वो काफी एहम है जहां पिछले 100 सालों में भुकम की तीवरता साड़े 5 से जादा रही, वहाँ ये सिस्मूमीटर लगाए जा रही है अब ये भी जान लिजे कि आपातकाल में बुलेट ट्रेन की मदद कैसे करेगा सिस्मूमीटर सिस्मूमीटर प्रारंबिक तरंगों से भुकम का पता लगाएगा भुकम के जटके की जानकारी होने पर सिस्टम एक्टिव हो जाएगा और्ट्रमेटिक सिस्टम से कॉरिडोर की बिजले अपने आप बंद हो जाएगी बिजले सप्लाई बंद होने से आपातकालीन प्रेक सक्रिय हो जाएगे भुकम प्रभावे तिलाकों में चल रही बुलेट ट्रेन रुख जाएगी भारत में बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट है ये प्रोजेक्ट भारत और जापान की अटूर दोस्ती की भी मिसाल है रेलवेस प्रोजेक्ट में किसी भी तरह की खामी नहीं छोड़ना चाहता खास बात ये है कि बुले ट्रेन को भूकम से सुरक्षित बनाने वाले इस पूरे प्रोजेक्ट पर जापानी विशुशग्य भी नजर बनाए हुए है प्योरा रिपोर्ट गुड नीउस टुडे